दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड को चेंज कर सकते हो। तो चेंज करने के लिए यहाँ पे दो मेथड है, आप पूरा वीडियो देखते रहिए, आपको सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। दो मेथड में जो पहला मेथड है उसके लिए आपको पुराना पासवर्ड पता होना चाहिए और जो दूसरा मेथड है उसमें आपको पुराना पासवर्ड पता होने की जरूरत नहीं है। आप बिना पुराने पासवर्ड के ही पासवर्ड को चेंज करके नया पासवर्ड बना सकते हो। अगर आप पुराना पासवर्ड भूल गए हो तो आपको दूसरा मेथड ट्राई करना है। तो फेसबुक अकाउंट का password change करने के लिए सिंपली आप फेसबुक ऐप ओपन कर लोगे। फेसबुक ऐप ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टॉप राइट कॉर्नर में साइड में यहाँ पे मेन्यू दिखाई देता है। आप इस पे क्लिक करते हो तो आप मेन्यू में आ जाते हो। यहाँ से आपको सेटिंग के ऊपर क्लिक कर लेना है, या फिर अगर आप नीचे स्क्रॉल करते हो तो यहाँ पे भी आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी ये दिखाई देता है, इस पे क्लिक करना है और यहाँ से भी आप सेटिंग में आ सकते हो। तो अपने फेसबुक अकाउंट के सेटिंग में आने के बाद आपको सबसे ऊपर में ही मेटा अकाउंट सेंटर ये दिखाई देगा, इस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप मेटा अकाउंट सेंटर पे क्लिक करते हो आपको यहाँ पे पासवर्ड एंड सिक्योरिटी ये दिखाई देगा, इस पे क्लिक कर लेना है। पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो change password, लेकिन यहाँ पे अगर आप change password पे क्लिक करते हो और अपने फेसबुक अकाउंट को सेलेक्ट करते हो तो पासवर्ड को चेंज करने के लिए आपको पुराना पासवर्ड यानी कि करंट पासवर्ड पता होना चाहिए। पासवर्ड में आपका एटलीस्ट छह कैरेक्टर होता है और आपको स्पेशल कैरेक्टर इन्हें भी यूज करना होता है, डॉलर का symbol, at the rate, percentage, hash, star, ऐसी चीजें। तो करंट पासवर्ड अगर आपको याद है तो आप सिंपली यहाँ पे इंटर कर दोगे और उसके बाद आप जो भी नया पासवर्ड बनाना चाहते हो वो आप यहाँ पे इंटर कर दोगे और दोबारा से नया पासवर्ड री इंटर करके पासवर्ड को चेंज कर सकते हो। लेकिन चूंकि आपको अपना पुराना पासवर्ड पता नहीं है, करंट वाला पासवर्ड पता नहीं है, तो ऐसे सिचुएशन में आप फॉरगॉट योर पासवर्ड इस पे क्लिक करोगे। जैसे ही आप फॉरगॉट योर पासवर्ड इस पे क्लिक करते हो इस टाइप का आपके सामने ओपन होगा और यहाँ पे अब आप कोड मंगा करके अपने ईमेल आईडी पे या फिर मोबाइल नंबर पे एसएमएस में या फिर व्हाट्सएप पे खुद को वेरीफाई कर सकते हो फेसबुक के सामने और अपना password change कर सकते हो। देख सकते हो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलता है। जो भी आपके फेसबुक अकाउंट के साथ मोबाइल नंबर है, अगर उससे व्हाट्सएप अकाउंट बना हुआ है तो आप व्हाट्सएप पे कोड मंगा करके वेरीफाई कर सकते हो, या फिर ईमेल आईडी पे कोड मंगा के वेरीफाई कर सकते हो, या फिर एसएमएस के माध्यम से कोड रिसीव करके मोबाइल नंबर पे वेरीफाई कर सकते हो। अगर पासवर्ड याद होता तो सिंपली पासवर्ड इंटर करके नया password change कर सकते थे। यहाँ पे मैं अपने ईमेल आईडी पे कोड रिसीव करके वेरीफाई करके password change करना चाहता हूँ। ईमेल आईडी वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लूंगा और कंटिन्यू कर लेना है। अब यहाँ पे मेरे ईमेल आईडी पे कोड भेजा गया होगा, वो कोड मैं ईमेल ऐप में जाकर के चेक कर लूंगा और यहाँ पे मुझे इंटर कर देना है। कोड इंटर करने के बाद यहाँ पे मुझे कंटिन्यू कर लेना है और आप देख सकते हो इंटर न्यू पासवर्ड। नया पासवर्ड इंटर करने के बाद अगर आप चाहते हो कि अदर फोन से आपका फेसबुक अकाउंट लॉग आउट हो जाए तो सिंपली आप इस पे सेलेक्ट कर लोगे और नेक्स्ट करके आप पासवर्ड को चेंज कर सकते हो। इस तरीके से नया पासवर्ड सेट कर सकते हो।